दोस्तो यह है कलकुलेटर प्रिंटर मशीन जिसमें क्या है यह चोटा सा रोल लग जाएगा 15 मिटर वाला एडप्टर आजैगा और इसमें क्या है कि आप दुकान का नाम डाल सकते हो प्लस कर सकते हो माइनस कर सकते हो उसमें कुछ एडिट करके मोडिफिकेशन कर सकते हो और को आप summary भी निकाल सकते हो, तो keys इसकी अच्छी मिलेंगे, मशीन के साथ क्या क्या आएगा, ऐसा यह के यह adapter आएगा, छोटा सा रोल आएगा, इसमें यह आपका off on virtual button आएगा, यह charging वाला port आएगा, और यहाँ पर charger जैसे ही लगा देंगे, तो आपका यह machine चार्ज होने लग तो अभी हम लोग समझेंगे कि start से हम लोग कैसे करेंगे, प्रिंटर यहाँ पे है, इसमें ऐसे easily रोल लग जाता है, machine on करेंगे, machine on करने के बाद हमें यह battery backup show होता रहेगा, प्लस जो आपको calculator में नहीं मिलता है, date or time, date or time इसमें आपका update होता रहेगा, जैसे हमारे घड़ी कि कैसे इसका programming होगा, easily अपन समझ लेते हैं, यह next वाला बटन है, password भी इसमें set कर सकते हैं, printer setting में जाएंगे, header setting में जाएंगे, पहली line में यह हमने यह delete कर दिया, आप हमें कुछ भी लिखना है, तो यह हम लोग easily लिख सकते हैं, ऐसे करके easily लिख सकते हैं, कुछ गलत हो ग लिखना है, तो easily आप लिख सकते हैं, C, H, ठीक है, space दे दिया, then आपका E, N, T, E, R, P, देखे, इसमें आपको space tech एक ही line में लिखना पड़ेगा, character पूरा फुल हो गया है, दूसरी line में हम लोग enterprises लिख सकते हैं, पहली line में set हो गया, और अब हमी दूसरी line में set करना है, तो next में जाएंगे, और यहीं पर enter करेंगे, enterprises दिखना है, तो E, then यह आपका हो गया, N, then T, E, R, again P, R, back जाएंगे, फिर से back जाएंगे, then I, S, E, S, ऐसा करके आप इसमें डाल सकते हैं, mobile number वगरा डालना है, कुछ mail ID आपका डालना है, तो वो भी आप डाल सकते हैं, और exit करके बाहर आजाएंगे, फूटर में कुछ डालना है, तो फूटर में भी आप have a nice day, thank you, visit again, या no return, no exchange, ऐसा करके, कुछ भी आप इसमें feed कर सकते हैं, exit करके बाहर जाएंगे, अब इसमें billing के लिए हमें क्या करना है, one number वाला बटन प्रेस करना है, one number वाला बटन, simple calculator mode पे machine चलेगा, जैसे suppose आपको 45 रुपीज के हिसाब से कित्ती quantity, no quantity देनी है, तो यहाँ पे आपका ये total show होता रहेगा, 405, अभी क्या है, ये plus हो रहा है, एक और plus कर लेते हैं, 60 रुपीज के हिसाब से 8 quantity, ये आपका plus हो गया, 885 हो गया, यहीं पे आपको minus करना है, जो दूसरी मशीनों में आपको नहीं मिलेगा, यहीं पे आप ये कर देंगे, एक मिनट, यहाँ पे आपको एक बार back जाना है, एक बार exit जाना है, और यहीं पे आप back करेंगे, तो ये minus होने लगेगा, suppose कुछ minus करना है, 8 quantity हमें minus करनी है, 8 रुपीज के हिसाब से, तो ये आपका minus हो जाएगा, तो जो आपका amount ज्यादा था, वो amount कम हो गया, और print करेंगे, तो ये आपका print हो जाएगा, अब printing में क्या आएगा, printing में दोस्तों, यहाँ प और minus 8 into 8 minus 64, तो ये 821, जो अभी तक की जितनी भी मशीने हैं, जितने भी कल्कुलेटर हैं, ऐसे नहीं मिलता है, शाम को शमरी आ जाएगा, शाम को शमरी निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहीं पर आपको exit जाना है, exit जाने के बाद menu वाला बटन है, menu वाला बटन, प्रेस करने के बाद हम लोग यह password डाल देंगे, total collection, सवेरे से साम तक का total collection किता हुआ, total collection आ गया, enter किया, 2239, इसी के आपको print करना है, तो यह print कर देंगे, यह ऐसे आपका print आ जाएगा, तो दोस्तों हमारे channel में बहुत सारी चीज़े मिलेंगी, cash door, token display, token dispenser, barcode printer, barcode scanner, बहु लिंक है, लिंक भी हमारे channel में मिल जाएंगे, और दूसरा एक हमारा channel है, energetic रवी करके, जो आपके ब्यापार को नहीं, आपके घर परिवार को अच्छा, शुगम, सुद्रिड, सरल बनाएगा, तो वीडियो सुनने के लिए, वीडियो देखने के लिए, अभी तक रुखने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद,